अपनी अपनी बाइबल्स को दानियल के अंदर आ जाओ। दानियल तीन अध्याय से आज हम सीखेंगे, परमेश्वर आपसे बात कर रहा है। दानियल के अंदर आए, जिनके पास बाइबल नहीं है वो एलईडी पे भी रीड कर सकते हैं। दानियल उसका तीन अध्याय, ध्यान से सुनना है परमेश्वर के वचन को आपने। दानियल तीन अध्याय उसका पहला वचन, हाँ जी पढ़ना शुरू करें।
नबूकदनेस्सर राजा ने सोने की एक मूरत बनवाई जिसकी ऊंचाई साठ हाथ और चौड़ाई छह हाथ की थी। उसने उसको बेबीलोन के प्रांत के दूरा नामक मैदान में खड़ा कराया। तब नबूकदनेस्सर राजा ने अधिपतियों, हाकिमों, गवर्नरों, जजों, खजांचियों, न्यायियों, शास्त्रियों आदि प्रांत के सब अधिकारियों को बुलवा बुलावा भेजा कि वे उस मूरत की प्रतिष्ठा में आए जो उसने खड़ी कराई थी। तब अधिपति, हाकिम, गवर्नर, जज, खजांची, न्यायी, शास्त्री आदि प्रांत प्रांत के सब अधिकारी नबूकदनेस्सर राजा की।
ध्यान से सुनेंगे। शद्रक मेशक अबेदनगो के बारे में किस किस को पता है? ये दानियल के मित्र थे। ये चार लोग का ग्रुप था और ये चारों ही जवान थे, यंग थे और परमेश्वर के बहुत प्रेमी थे, आत्मिक लोग थे। और ये वो थे जो परमेश्वर के साथ जवानी के उम्र से चले, परमेश्वर इनके साथ चला, परमेश्वर इनसे बातें करता था और ये परमेश्वर के वचन में परिपूर्ण थे, पवित्र जवान थे। अब क्या हुआ कि जैसे दानियल राजा नबूकदनेस्सर के काउंसिल में था, वैसे ये जो तीन जन थे, शद्रक, मेशक और अबेदनगो, ये भी राजा के साथ ही थे और इनको भी अच्छे पद, अच्छी पोस्ट, अच्छी अथॉरिटी राजा के किंगडम में मिली हुई थी। पर क्या हुआ, ये जो राजा नबूकदनेस्सर था, इसको कहीं ना कहीं से कोई आइडिया आया और इसने एक बड़ी मूर्ति बनाई, बहुत बड़ी मूर्त बनाई। लिखा हुआ है नबूकदनेस्सर राजा ने सोने की एक मूर्त बनवाई जिसकी ऊंचाई साठ हाथ और चौड़ाई छह हाथ की थी। उसने उसको बेबीलोन के प्रांत के दूरा नामक मैदान में खड़ा कराया। तब नबूकदनेस्सर राजा ने अधिपतियों, हाकिमों, गवर्नरों, जजों, खजांचियों, न्यायियों, शास्त्रियों आदि प्रांत प्रांत के सब अधिकारियों को बुलवा भेजा कि वे उस मूर्त की प्रतिष्ठा में आए जो उसने खड़ी कराई थी। अब ये जो नबूकदनेस्सर राजा है, ये इतना पावरफुल किंग था, इतना सामर्थी राजा था, इसका राज पूरी दुनिया में था उस वक्त पे। ऐसे बहुत थोड़े ही राजे हुए हैं जिन्होंने पूरी दुनिया के पचास परसेंट एरिया को भी कवर किया हो, आधी दुनिया को भी जीता हो, पर ये नबूकदनेस्सर राजा जो था इसने पूरी दुनिया पे जीत हासिल की हुई थी। और ये जो बोलता, ये जो हुक्म देगा, इसका बोला हुआ, इसका हुक्म पूरी दुनिया के हर जन को मानना जरूरी था। तो जब इसने हुक्म दिया कि एक मूर्त बनाई जाएगी, इसने ऑर्डर पास किया और लिखा हुआ है सारी दुनिया के प्रांत प्रांत के सारे अधिकारियों को जो जो इसने नियुक्त किए थे सबको बुलावा दिया और कहा, बुलाया। और देखो यहां लिखा हुआ, तब अधिपति, हाकिम, गवर्नर, जज, खजांची, न्यायी, शास्त्री आदि प्रांत प्रांत के सब अधिकारी नबूकदनेस्सर राजा की खड़ी कराई हुई मूर्त की प्रतिष्ठा के लिए इकट्ठे हुए और उस मूर्त के सामने खड़े हुए। इससे पहले ये सब इनके राज में नहीं था, न जाने किसको मानते थे, किसकी पूजा करते थे। पर अभी नबूकदनेस्सर राजा ने एक नया रूल पास कर दिया है, एक सोने की बड़ी मूर्ति बना दी है और दुनिया भर के अधिकारियों को बुला लिया। क्यों बुलाया ये आप लोग समझ ही गए होंगे। ज्यादातर लोग को शद्रक, मेशक, अबेदनगो की कहानी के बारे में पता है, पर वो पूरी तरह वचन को सीखे नहीं है और आज सभी सीखेंगे। इसके दस वचन से पढ़ना शुरू करेंगे। नेक्स्ट स्लाइड, दस वचन से पढ़ेंगे। हाँ जी पढ़ो।
हे राजा, तूने तो यह आज्ञा दी है कि जो मनुष्य नरसिंगा, बांसुरी, वीणा, सारंगी, सितार, शहनाई आदि सब प्रकार के बाजों का शब्द सुने, वह गिर कर उस सोने की मूरत को दंडवत करे।
तो क्या हुआ, राजा ने ये मूर्त बनवा के सारी दुनिया के अधिकारियों को बुला के ये हुक्म दे दिया था कि सब दुनिया के लोग, हर एक जन इस मूर्त के आगे एक नियुक्त समय पे, एक फिक्स टाइम पे दंडवत करेंगे। और एक बड़ी इसने तगड़ी प्रथा बनाई। यहां लिखा हुआ है कि राजा तूने ये यह आज्ञा दी है कि जो मनुष्य नरसिंगे, बांसुरी, वीणा, सरंगी, सितार, शहनाई आदि सब प्रकार के बाजों का शब्द सुने, वह गिरकर उस सोने की मूर्त को दंडवत करे, और जो कोई गिरकर दंडवत न करे वह धधकते हुए भट्ठे के बीच में डाल दिया जाए। अब ये हुक्म तो सबने मानना ही था क्योंकि राजा ने दिया है, पर जो शद्रक, मेशक, अबेदनगो, इन्होंने, इन लोगों को कोई डर नहीं था। अब ऐसा कोई एक सामर्थी राजा होए, पावरफुल किंग होए, उसका स्टाफ तो उसे डरेगा ही। प्रजा ने तो अगर डरना है उन्होंने अपने मतलब तक डरना है, पर ये लोग तो उसके एम्प्लॉई हैं, इनको तो मानना जरूरी था। और इसी के ही एम्प्लॉई ये शद्रक, मेशक, अबेदनगो भी थे। पर क्या हुआ जब ये हुक्म निकला कि ऐसे जब ये सब सांझ बजेंगे, सब लोगों ने आकर के इस मूर्ति के आगे दंडवत करना है, झुकना है, तो शद्रक, मेशक, अबेदनगो ने ऐसा नहीं किया। क्यों? क्योंकि वो परमेश्वर के थे, वो परमेश्वर को मानते थे।
वो जानते थे कि हम एक जीवित परमेश्वर के लोग हैं, हमको ईंट पत्थर किसी धातु की बनी किसी मूर्त के आगे झुकने की जरूरत नहीं है, और वो नहीं झुके। सुन लो, हम परमेश्वर के लोग हैं, हमारे परमेश्वर की कोई तस्वीर यहां नहीं है, हमारे परमेश्वर की कोई मूर्त यहां नहीं है। क्यों? क्योंकि वो जिंदा खुदा है, वो लिविंग गॉड है, वो जीवित परमेश्वर है। वो हमारे साथ है हर समय, हर समय, हर वक्त वो हमारे साथ साथ रहता है और वो कभी हमारा साथ नहीं छोड़ता। आपका ये जो सिर है, इसके योग्य, इसके काबिल, इसके लायक वो परमेश्वर सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ वो परमेश्वर है और कोई नहीं। बोलो हालेलुया। मैं चाहता हूं सब एक मिनट के लिए अपनी आंखों को बंद करें और आगे इतने इंपॉर्टेंट मैसेज में जो हम बढ़ रहे हैं, आज से पहले आपने अगर कोई भी अधर्म किया, कोई पाप किया, कोई गलती की, कोई गुनाह किया है, आपको क्षमा मांगनी। अभी मैं एक मिनट चाहता हूं कि आप अंगीकार करें और क्षमा मांगे परमेश्वर से, क्योंकि वो एक जीवित परमेश्वर है। उसके सिवा हम किसी और के आगे नहीं झुकते ना झुकेंगे। उसके सिवा हम किसी की पूजा, साधना, उपासना नहीं करते हैं, ना करेंगे। पर अगी, अगर आज से पहले ऐसा कुछ हुआ है तो आप क्षमा मांगें ताकि आगे वचन जो है आपके मनों में जाए और आशीष का कारण बने। तीस सेकंड के लिए सब क्षमा मांगे। ऊंचे आवाज से बोलो आमीन। मैंने क्या बोला कि हमारा ये, ये सर है, अब हम जो खुद हैं, हम परमेश्वर की निगाहों में बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत प्रीशियस है। परमेश्वर ने सारी पृथ्वी को बनाया है, इसकी सृष्टि करी, इसके अंदर हर तरह का जीव जंतु जानवर, हर तरह का पेड़ पौधा बनाया, बड़े बड़े पहाड़ों की रचना की, बड़े बड़े समुद्रों को रचा है। पर परमेश्वर की निगाहों के अंदर मैं और आप, हम सभी the most important है, सबसे ज्यादा अहम है, सबसे ज्यादा जरूरी है। परमेश्वर ने मनुष्य से, इंसान से सबसे ज्यादा प्रेम किया है। परमेश्वर की जो सबसे बड़ी क्रिएशन है, जो सबसे बड़ी रचना है, वो मनुष्य है, वो इंसान है। और जो कोई उस पर विश्वास करते हैं और जो कोई उसको जीवन दे चुके हैं, जो कोई अब उसको हे पिता कह के पुकारते हैं, वो उनके लिए कुछ भी कर सकता है, सब कुछ करके दिखाता है।
तो इसलिए मैंने पहले अंगीकार करा लिया ताकि आप आज ये वचनों को सुन करके माने और दोबारा ऐसी गलती कभी ना करें। ये सिर जो है ये परमेश्वर की अमानत है। ये सिर जो है ये परमेश्वर के लिए ही झुकेगा, परमेश्वर के आगे ही झुकेगा। जैसे शद्रक मेशक अबेदनगो है, इन्होंने कभी भी अपने, अपने काम काज की, अपनी नौकरियों की, अपने अधिकार की, अपनी पावर की, अपने परिवारों की, अपने घराने की, अपने बने घर की, अपनी जायदाद की चिंता नहीं करी। नबूकदनेस्सर ने तो कह दिया कि मूर्त के आगे सबको झुकना है, पर शद्रक मेशक अबेदनगो नहीं झुके। ये वचन को जानते थे कि परमेश्वर कहता है कि जो तुमसे ऊपर तुम्हारे स्वामी उनके अधीन रहो। यानी कि जहां भी तुम जॉब करते हो, कोई भी तुम काम करते हो, कोई भी तुम्हारी तुमसे उम्र में बड़ा है, तुम्हारे शहर के कोई संतरी हैं, कोई मंत्री हैं, उनके अधीन रहना है, वचन ये सिखाता है। पर जहां कोई आपको परमेश्वर के खिलाफ लेके जा रहा है, जहां कोई आपसे वचन का उल्लंघन कराना चाह रहा है, वहां नहीं। तो देखो यहां क्या हुआ, तो राजा को एक जन ने आके बोला कि देख, शद्रक मेशक और अबेदनगो नामक कुछ यहूदी पुरुष हैं जिन्हें तूने बेबीलोन के प्रांत के कार्य के ऊपर नियुक्त किया है। उन पुरुषों ने हे राजा तेरी आज्ञा की कुछ चिंता नहीं की। करेगी ये जो तीन यहूदी लोग हैं जिसको तूने बेबीलोन के ऊपर नियुक्त किया हुआ है, कह रहे इसने, इन तीनों ने तेरी आज्ञा की कोई परवाह करी नहीं, चिंता करी नहीं। यानी कि उनका ये जो परमेश्वर के लिए प्यार था और दुनिया के लिए जो एटीट्यूड था वो सबको दिख रहा है। और वो, वो बयान कर रहा है, वो जन आके राजा के, अगर उन्होंने चिंता ही नहीं करी। वो ये भी बोल सकता है आकर कि वो झुके नहीं या वो झुक नहीं रहे हैं। वो कह रहा है उन्होंने ऐसा स्वभाव दिखाया कि उनको कोई फर्क पड़ता ही नहीं है, उनको किसी की परवाह है ही नहीं है। पर आज हम मसीह लोगों को देख लो, चर्च में आने वालों को देख लो, अपने आप को देख लो, अपने घर के लोगों की डर की वजह से, अपने पड़ोसियों की डर की वजह से, अपने रिश्तेदारों के डर की वजह से, अपने घर की खुशी में, अपने घर के गम में, दूसरों की खुशी में, दूसरों के गम में कहीं भी जाके झुक जाते हैं, किसी भी प्रकार का रीति रिवाज मानने लग जाते हैं। अरे जब परमेश्वर ने हमको सारे बोझ से आजाद कर ही दिया और अब आपका सीधा रिश्ता वो स्वर्ग पृथ्वी को रचने वाले परमेश्वर के साथ तो जुड़ ही गया, तो अब आपको किस रीति रिवाज की जरूरत है? अब आपको किसी और की जरूरत है ही नहीं है। समझ रहे हैं कि नहीं? आपके घर के लोग आपको पैसा नहीं दे रहे हैं, आपके अड़ोसी पड़ोसी आपको पैसे नहीं दे रहे, आपको किसी ने भी कोई बहुत बड़ा अधिकार नहीं दिया, अपने प्रॉपर्टी में हिस्सा नहीं दिया है, पर मन में हमेशा ही रहता है कि लोग क्या कहेंगे, लोग क्या सोचेंगे, ये डर रहता है। चाहे फॉर्मेलिटी के लिए करते हैं, पर इस प्रकार वचन का उल्लंघन सारे करते हैं।
शद्रक मेशक अबेदनगो को तो चिंता करनी है, पर उन्होंने इस बात में चिंता नहीं करी, क्योंकि यहां पे सिर झुकाने की बात आ गई है और ये सिर तो परमेश्वर के लिए झुकता है। अब ये सोच सकते थे कि कोई बात नहीं, परमेश्वर तो अपना है, बाद में मना लेंगे, बाद में गोडे टेक लेंगे, चार पांच दिन फास्टिंग कर लेंगे, कोई नहीं, थोड़ा ज्यादा दान दे देंगे, परमेश्वर को तो मना लेंगे, नौकरी का सवाल है, नौकरी ना चली जाए। पर उन्होंने किसी नौकरी छोकरी की चिंता नहीं करी, वो बेपरवाह हो गए, निश्चिंत हो गए। उनको कोई लेना देना नहीं है कि उनको इतना बड़ा अधिकारी राजा ने बनाया हुआ है, वो क्या सोचेगा, या वो पोस्ट भी हाथ से जाएगी, वो अधिकार भी हाथ से जाएगा। उनको कोई परवाह नहीं है कि राजा ने बोला कि जो दंडवत नहीं करेगा उसको आग के भट्ठे में डालेंगे, उनको कोई परवाह नहीं है, अगर कोई डाल भी देगा तो कोई चिंता है ही नहीं। उनका विश्वास ऐसा था, उनका समर्पण ऐसा था, इसलिए यहां लिखा हुआ है, कह रहे कि उन्होंने कोई चिंता नहीं की, वे तेरे देवता की उपासना नहीं करते और जो सोने की मूरत तूने खड़ी कराई है उसको दंडवत नहीं करते। उन्होंने बोला कि राजा, उन्होंने तेरी आज्ञा की चिंता ही नहीं करी कि तू इतना बड़ा राजा हो के इतना बड़ा हुक्म दे रहा है, वो झुके ही नहीं, उन्होंने तेरी आज्ञा मानी ही नहीं। तब नबूकदनेस्सर ने रोष और जलजलाहट में आकर आज्ञा दी कि शद्रक, मेशक और अबेदनगो को लाओ। तब वे पुरुष राजा के सामने हाजिर किए गए। तो जब उसको भड़काया गया, नबूकदनेस्सर को क्रोध आया कि मेरी बेइज्जती होगी है, उसने बुलावा भेजा, इन तीनों को बुलाया। अब आगे देखते हैं, सोलह वचन से पढ़ना शुरू करो।
शद्रक, मेशक और अबेदनगो ने राजा से कहा, हे नबूकदनेस्सर, इस विषय में तुझे उत्तर देने का हमें कुछ प्रयोजन नहीं जान पड़ता।
तो क्या हुआ जब शद्रक मेशक को अबेदनगो को राजा ने बुलाया और सवाल किया भी तुमको जो बोला गया था, वो जो तुमको कमांड दी गई, आज्ञा दी गई, तुमने क्यों नहीं मानी? तो इनका जवाब देखो कितना अच्छा है। बोले शद्रक मेशक और अबेदनगो ने राजा से कहा, हे नबूकदनेस्सर, उन्होंने राजा भी नहीं बोला यहां, वो निडर हो गए। परमेश्वर के मामले में ऐसा स्टैंड लेने वाले बनो, डर नहीं होना चाहिए हमारे अंदर, डरना है ही नहीं है। कह रहे हे नबूकदनेस्सर, इस विषय में तुझे उत्तर देने का हमें कोई प्रयोजन जान नहीं पड़ता। कह रहे कि इसके बारे में हम तेरे को कोई जवाब देंगे ही नहीं। वो डरे नहीं राजा के आगे भी। कह रहे कि हमको कोई फर्क नहीं पड़ता है, हमको कोई जरूरत महसूस नहीं हो रही है कि हम इसके बारे में तुझे कोई जवाब दे या ना। आगे लिखा है, कह रहा हमारा परमेश्वर, उसने जवाब दिया, कह रहा हमारा परमेश्वर जिसकी हम उपासना करते हैं वह हमको उस धधकते हुए भट्ठे की आग से बचाने की शक्ति रखता है, वरन हे राजा तुझे मालूम हो कि हम लोग तेरे देवता की उपासना नहीं करेंगे और ना तेरी खड़ी कराई हुई सोने की मूर्त को दंडवत करेंगे। राजा ने जवाबदेही ली उनसे, उसने डायरेक्ट बोला कि इसके बारे में, तेरी मूर्त के बारे में, तेरी इस आज्ञा के बारे में हमको बोलने की कोई जरूरत नहीं है। पर उनको बता दिया, उसको बता दिया कि हमारा जो परमेश्वर है वो धधकते हुए भट्टे की आग में से भी हमको बचाने की ताकत और सामर्थ रखता है। बोल दिया कि फिर से सुन ले, हम तेरी खड़ी कराई हुई मूर्त के आगे दंडवत नहीं करेंगे। आज हर मसीह जन को ऐसा बनने की जरूरत है। आज हर एक चर्च में आने वाले को ऐसा बनने की जरूरत है। आज अपने मन में बात बिठा लो, बसा लो कि ये सिर अगर झुकेगा तो यहोवा के लिए झुकेगा। अगर ये सिर झुकाएंगे तो सिर्फ यहोवा परमेश्वर के आगे ही झुकाएंगे, ना किसी से डरेंगे ना किसी से लड़ेंगे। यही बोलेंगे कि हमारा वो परमेश्वर है जो जीवित है और वो हर समय हमारे साथ है। समझने की नहीं? तो फिर जब यहां तक ये कहानी बनी, अब राजा क्रोधित तो उसने होना ही था, वो एक राजा है, इतना बड़ा राजा है। उन्नीस वचन से पढ़ते जाएं।
तब नबूकदनेस्सर झुंझला उठा, उसके चेहरे का रंग शद्रक मेशक अबेदनगो के प्रति बदल गया। उसने आज्ञा दी कि भट्टे को सात गुना अधिक धधका दो। फिर अपनी सेना में के कई एक बलवान पुरुषों को उसने आज्ञा दी कि शद्रक मेशक और अबेदनगो को बांधकर उन्हें धधकते हुए भट्टे में डाल दो।
अब क्या हुआ कि जो सबके लिए आज्ञा थी उसके अंदर ये था कि जो नहीं झुकेंगे मूर्त के आगे उनको आग के भट्टे में डाल देंगे। पर जब यहां पे शद्रक मेशक अबेदनगो ने उन्होंने ऐसा जवाब राजा को दिया, वो क्रोधित हो गया और उसने हुक्म दे दिया कि अब आग के भट्टे की आग को सात गुना बढ़ा दो, सेवन टाइम्स ज्यादा उसके अंदर आग लगाओ। और क्या किया उसने, तब नबूकदनेस्सर झुंझला उठा, यानी उसके अंदर क्रोध ऐसा वाला आ गया कि वो अपना सिर भी किसी के ऊपर पीट नहीं सकता, वो किसी और को तो मार नहीं सकता। उसने आग का भट्टा सात गुना बदवा दिया। आगे लिखा है, और उसके चेहरे का रंग शद्रक मेशक और अबेदनगो के प्रति बदल गया। उसने आज्ञा दी कि भट्ठे को सात गुना अधिक धधका दो। अब यहां पे राजा क्रोधित है, उसका मुंह का रंग भी बदल गया, यहाँ लिख दिया है जैसे कोई गुस्से में आजकल लाल पीला हो जाता है। वो शद्रक मेशक अबेदनगो को देख के हमेशा खुशी होता था क्योंकि उनके अंदर क्वालिटीज बहुत थी और परमेश्वर उनके सब कामों को सफल बनाता था। पर इस बार उसको क्रोध आया। अब शद्रक मेशक अबेदनगो बाद में ये भी सोच सकते थे भी कोई नहीं, चलो इसको हम प्यार से समझाने की कोशिश कर लेते हैं, इसको मना लेते हैं। पर वो वचन के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं करते थे। वचन के साथ कॉम्प्रोमाइज होना भी नहीं चाहिए।
जो जगह परमेश्वर की है वो परमेश्वर की है। कोई हमारा भाई बहन, माँ बाप, पति पत्नी, रिश्तेदार नाराज हो रहा है तो होने दो, उनको समझाने की भी जरूरत नहीं है। आपके विश्वास के द्वारा उनका उद्धार होना है। अगर आप ही उनके रंगों में रंग जाएंगे तो फिर उनको कौन बचाएंगे? बाइबल में क्या लिखा है? परमेश्वर ने तुम पृथ्वी के नमक हो। अगर नमक का ही स्वाद बिगड़ गया तो फिर परमेश्वर पृथ्वी को नमकीन किससे करे? फिर वो नमक किस काम का है? वो तो पैरों तले रोंदा ही जाएगा, फिर तो चुनना ही है। चूना कोई मुंह पे तो लगता नहीं है, चूना तो नीचे ही घेरते हैं। ऐसी हालत है उन लोगों की जो वचन के साथ कॉम्प्रोमाइज कर लेते हैं। मेरी बात को ध्यान से सुन लो, ऐसा स्टैंड लिया करो परमेश्वर के लिए जैसा इन्होंने ले लिया। ये डरे नहीं राजा से, इन्होंने अपनी नौकरियों की चिंता नहीं की, इन्होंने किसी के गुल-, गुस्से, गिले शिकवे, नाराजगी के बारे में नहीं सोचा। इन्होंने ये सोचा कि जो परमेश्वर है उससे बढ़कर हमारे के लिए कोई और नहीं है। जो परमेश्वर ने कहा है वही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, जरूरी है। बाकी राजा क्या कह रहा है कहने दो। सुन रहे हैं कि नहीं? बोलो हालेलुया, मिलकर बोलो हालेलुया, प्रभु यीशु महाराजा की। तो अगर कोई भी वचन के साथ कॉम्प्रोमाइज करेगा वो अपने जीवन का स्वाद खो बैठेगा, उसको खुद का जीवन फीका सा नजर आएगा और परमेश्वर की निगाहों में वो यूजलेस हो जाएगा। तब नमक पृथ्वी के जो नमकीन करने के लिए परमेश्वर ने बनाया था वो फीका पड़ गया है, तो अब वो पैरों तले ही रौंदा जाएगा। लोगों के हालात इसलिए ही नहीं बदलते, लोगों की प्रॉब्लम्स जाने के बाद दोबारा इसलिए वापस आ रही हैं क्योंकि वो वचन के साथ कॉम्प्रोमाइज कर लेते हैं। वचन जैसा बोला गया है उसके साथ एक जो बिंदु भी लगा है वो भी इंपॉर्टेंट है, एक कॉमा भी बाइबल के अंदर है उसकी भी बहुत बड़ी ताकत है। वचन को मानने से परमेश्वर का सामर्थ्य जीवन में काम करता है और वचन को तोड़ने से शैतान का सामर्थ्य जीवन में काम करता है। The choice is yours, देख लो करना क्या है। तो यहाँ ये सब हो गया। अब देखो क्या कह रहा है, कह रहे फिर अपनी सेना में से कई एक बलवान पुरुषों को उसने आज्ञा दी कि शद्रक, मेशक और अबेदनगो को बांधकर उन्हें धधके हुए भट्टे में डाल दो। अब नॉर्मल लोगों को भी वो भेज सकता है। आप जानते हैं क्यों बलवान पुरुषों को आज्ञा दी गई शद्रक, मेशक, मेशक और अबेदनगो को लेकर जाने के लिए? क्यों बलवान ही क्यों? बलवान कौन होते हैं? जो बॉडी में जो फिजिकली ताकतवर है, स्ट्रेंथ बहुत है, अच्छा हाइट वेट है। बलवान सेना के लोगों को ही क्यों भेजा राजा ने? क्योंकि जो शद्रक, मेशक, अबेदनगो हैं वो फिट फाइन थे, वो अच्छे तगड़े थे, उनके ऊपर परमेश्वर का नूर था।
राजा ने इसलिए बलवान भेजे। तो भेजा तो क्या हुआ? तब वे पुरुष अपने मोजो, अंगरखों, बागों और अन्य वस्त्रों सहित बांध कर उस धधकते हुए भट्ठे में डाल दिए गए। तो क्या हुआ? शद्रक, मेशक और अबेदनगो को लेकर जाया गया और वो सात गुना आग जिस भट्ठे में बढ़ा दी गई थी उसमें उनको डाला गया। और हुआ क्या वहां पे, ये देखो, कह रहे वह भट्ठा तो राजा की दृढ़ आज्ञा होने के कारण अत्यंत धधकाया गया था। कह रहे वो राजा की जो आज्ञा थी उसकी वजह से भट्ठा बहुत ज्यादा धधका दिया गया था। और हुआ क्या, कह रहा है इस कारण जिन पुरुषों ने शद्रक, मेशक और अबेदनगो को उठाया वे ही आग की आंच से जल मरे। उसमें हीट इतनी हो गई थी, उसकी आग की लो ऐसी थी कि जो बलवान पुरुष थे जो शद्रक को, मेशक को और अबेदनगो को लेकर के जा रहे थे, भट्ठे में डाल रहे थे, वो डालते डालते ही उस आग से जल के नष्ट हो गए थे। इतनी आग थी उस भट्ठे में। Then लिखा है, और उस धधकती हुए भट्ठे के बीच ये तीन पुरुष शद्रक, मेशक और अबेदनगो बंधे हुए फेंक दिए गए। राजा का क्रोध ऐसा था, बांध करके इनको भट्ठे में डाला। अब कोई भट्ठे में से एक बार जब चला ही गया, सात गुना बढ़ाई हुई आग में, उसके अंदर तो जाते ही नष्ट होएगा, खत्म होएगा। पर राजा क्रूर हो गया था उनके लिए, बहुत क्रूर हो गया था। उसने अपना पूरा एग्रेशन दिखाया, अपना पूरा क्रोध दिखाया, उनको बांध कर डाला। और देखो फिर आगे क्या हुआ। तब नबूकदनेस्सर राजा अचंभित हुआ और घबरा कर उठ खड़ा हुआ और अपने मंत्रियों से पूछने लगा, क्या हमने उस आग के बीच तीन ही पुरुष बंधे हुए नहीं डलवाए? उन्होंने राजा को उत्तर दिया, हाँ राजा, सच बात है। अब राजा वहां देखने को गया कि चलो मैं उसको अपना क्रोध जो सेटिस्फाई करना था, अपना गुस्सा जो इतना ज्यादा उसका भड़का हुआ था, उसको देखना चाहता था कि शद्रक, मेशक, अबेदनगो जल जल के कैसे तड़प रहे हैं। उसके अंदर जो गुस्सा था अपने वो दांतों को पीसता रहा। ऐसा भी क्रोध जो है वो आप लोगों ने देखा होगा। बट हुआ क्या, नबूकदनेस्सर देख के हैरान हो गया कि डाले तीन थे, चार कहां से हो गए? सुन रहे हैं कि नहीं? करेगी उसने पूछा अपने अधिकारियों को कि हमने इसमें डाले तीन जने, तो ये चौथा कौन है? क्यों? क्योंकि वहां प्रभु यीशु उनके साथ आ गया था।
ऐसी कोई स्थिति नहीं है, ऐसी कोई सिचुएशन नहीं है, ऐसा कोई हालात नहीं है जिन स्थितियों में से, जिन हालातों में से परमेश्वर प्रभु यीशु आपको सेफली ना निकाल ले, वो निकालेगा। समझ रहे हैं? देखो कह रहा, फिर उसने कहा अब मैं देखता हूं कि चार पुरुष आग के बीच खुले हुए टहल रहे हैं और उनको कुछ भी हानि नहीं होती। कह रहे कि मैंने देखा कि डाले तीन थे, अब चार हैं, और वो चारों उस भट्ठे के अंदर टहल रहे हैं, जैसे कोई गार्डन में पार्क में घूमता है वो वैसे घूम रहे हैं। सोचो, जो बलवान पुरुष ट्रेंड पर्सोनल भेजे गए थे इनको डालने के लिए, वो भट्टे के पास जाके जल गए। पर प्रभु यीशु मसीह की ऐसी सुरक्षा शद्रक मेशक अबेदनगो के ऊपर थी कि वो भट्टे के अंदर भी टहल रहे थे। क्यों? क्योंकि वहां कौन था उनके साथ? राजे ने खुद बोला करे, और चौथे पुरुष का स्वरूप ईश्वर के पुत्र के सदृश है। इसलिए मैं बोलता हूं कि जो प्रभु यीशु है वो नए नियम में फिजिकल फॉर्म में उजागर हुए हैं, स्वाभाविक दृष्टि के अंदर दिखे हैं, पर प्रभु यीशु ही है जो पुराने नियम में भी काम करता था अपने आत्मा में, और नए नियम में भी उसने काम किया। यहां उसने बोला कि वो जो चौथा पुरुष है ये तो ईश्वर के पुत्र जैसा लग रहा है, वो प्रभु यीशु मसीह वहां आ गया। अगर आपने परमेश्वर को अपना जीवन सौंप दिया है और इस प्रकार आप परमेश्वर की जगह किसी और को कभी नहीं दे रहे हैं, और इस प्रकार अगर आप वचन के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए, कुछ भी चला जाए, चाहे घरों से निकाल दिया जाए, नौकरियों से निकाल दिया जाए, पूरा पिंड पूरा शहर पीछे लग जाए मारने को, बदन पे चाहे कपड़े ना हो, खाने को दाना ना हो, वचन के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है। वचन के प्रति ढील नहीं दिखानी है। वचन जैसा है उसको वैसा ही मानना है। ये सिर परमेश्वर के आगे ही झुके आज के बाद। समझ आ गया कि नहीं? आइए आगे पढ़ते हैं। हाँ जी पढ़ो ट्वेंटी नाइन्थ वचन। हाँ जी पढ़ो।
इसीलिए अब मैं यह आज्ञा देता हूँ कि
तो क्या हुआ? मैंने क्या बोला कि आप जिन लोग की वजह से अपने विश्वास को मोल्ड कर देते हो, वचन के प्रति ढील दिखाते हो, अगर आप वहां पे ये दिखाएं कि हम वचन के मामले में सख्त हैं, हम परमेश्वर के लोग हैं और ऐसे ही हैं, ऐसे ही करेंगे, तो वो जो लोग हैं उनके ऊपर उस वक्त आपके लिए क्रोध, नाराजगी, गुस्सा दिख सकता है, पर उनके मनों में ये छाप रह जाएगी कि ये जो लोग हैं अपने परमेश्वर के लिए वफादार हैं। और एक न एक समय आता है कि वो लोग भी आपके ऐसे विश्वास के कारण उद्धार को पाते हैं। समझ रहे हैं? मैंने इसलिए बोला कि किसी भी बात की चिंता करनी ही नहीं है, जो जाता है जाए, पर परमेश्वर रहे, उसका वचन रहे, और यही आपके लिए काफी होना चाहिए। यहीं आग के भट्ठे से नहीं डरे, इतने बड़े राजा से नहीं डरे, उसके सामने अड़ गए, भट्ठे के अंदर जाने को तैयार हो गए। और मैं एक बात बताऊं, इनके मनों में विश्वास था कि प्रभु यीशु परमेश्वर उस आग के भट्ठे में से इनको निकाल लेगा, और ये जानते थे, ये इसलिए निश्चिंत थे कि अगर आज हमने विश्वास नहीं दिखाया, आज अगर अपने परमेश्वर के प्रति हमने वफादारी नहीं दिखाई, तो कल को कोई भी, कोई भी ऐसा इस राज में, इस पूरे देश में, पूरी दुनिया में ना होगा जो इस मूर्ति के आगे ना झुके। इन तीन लोग इस काम की वजह से राजा का उद्धार हुआ। देखो कह रहा है, इसलिए राजा ने क्या बोला फिर जब वो अचंभित हुआ, वो देख के हैरान हुआ, उनको बुलाया गया, निकाला गया भट्ठे से। तो राजा ने क्या बोला, इसलिए अब मैं यह आज्ञा देता हूं कि देश देश और जाति जाति के लोगों और भिन्न भिन्न भाषा बोलने वालों में से जो कोई शद्रक, मेशक और अबेदनगो के परमेश्वर की कुछ निंदा करेगा, वह टुकड़े टुकड़े किया जाएगा और उसका घर घूरा बनाया जाएगा, क्योंकि ऐसा कोई और देवता नहीं जो इस रीति से बचा सके। सुन रहे हैं आप? राजा का उद्धार हो गया और उसने उस उद्धार को ऐसा पहना, ऐसा विश्वास दिखाया कि पूरी दुनिया में हुक्म चला दिया उसने कि अगर कोई भी शद्रक, मेशक, अबेदनगो के परमेश्वर की निंदा करेगा, उसके टुकड़े टुकड़े किए जाएंगे, उसका घर जला के राख कर दिया चला जाएगा। ये क्यों हुआ? शद्रक, मेशक, अबेदनगो के विश्वास की वजह से। ऐसे बनो, गर्दन पे तलवार भी आ जाए पर तो भी परमेश्वर के वचन के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं चलेगा। परमेश्वर अलग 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 समय पे आपको ऐसे परखता है और ज्यादातर लोग फेल हो जाते हैं। परमेश्वर कई जगह पे देखना चाहता है कि आप क्या करोगे, पर उन स्थितियों के अंदर आप वही करते हो जो दुनियावी लोग करते हैं। हमको ऐसा नहीं करना। हमारा परमेश्वर वो जलाली है, वो सामर्थी है, वो जलन रखने वाला परमेश्वर है, वो वफादार है, विश्वास योग्य है। हमको उसके प्रति वफादार रहना पड़ेगा, वफादारी दिखानी पड़ेगी।
तो आज ये मन में बिठा लो, मरना मंजूर है और मरना मंजूर ही रहेगा, पर जो परमेश्वर है वो ही मेरा खुदा रहेगा। समझ में आ गया कि नहीं? और मैं आपको एक क्लियर सी बात बताऊं, आज के टाइम पे आप सब अच्छे डेवलप्ड लोग हैं, कोई ऐसा काम कर नहीं सकता आगे। अब ये आपको आगे बंदूक दिखा के बोले या आपकी गर्दनों में तलवार रखे। जब आज से 2017 की बात है, हो सकता है कुछ लोगों को ये बात याद हो, मैंने बताई हो तो याद है या सुना है टेस्टमनीज में। सीनियर पास्टर राजकुमार भी एनिवर्सरी मीटिंग में बता के गए हैं। मैं आज डिटेल में बताता हूँ। 2017 में जब मेरी सेवकाई की शुरुआती दिनों की बात है, हरियाणा में हम एक गांव में गए और जिस परिवार में हमको जाना था, जिस घर में हमको जाना था, उस परिवार की स्थितियां, उस परिवार के हालात चर्च में आने की वजह से इतनी तेजी से बदल रहे थे कि उनके पूरे गांव के लोग उनके और खिलाफ हो गए। ये चर्च में क्यों गए, अब तो ये गरीबी में रहे नहीं है तो मौजें कर रहे। तो जब हम हमको वहाँ इनवाइट किया गया फॉर डिनर, हम गए और कौन था साथ में? उस टाइम पे कोई ऐसे सिक्योरिटी नहीं दी, कोई ऐसे पुलिस नहीं दी, कुछ भी नहीं, बस मैं, मेरे फादर, मेरी मदर, एक चर्च का और लड़का था, वो ही बेचारा कमजोर प्राणी था बहुत, वो कुछ नहीं कर सकता था, और दो लेडी वॉलंटियर लड़कियां, क्योंकि वहाँ प्रेयर मीटिंग थी। अभी क्या हुआ, हम प्रेयर कर चुके हैं, वहाँ सब हो गया, हीलिंग हो गया, एवरीथिंग, डिलीवरेंस, और हम डिनर कर रहे हैं। फ्रॉम नोवेयर, कहीं से भी नहीं पता चला हमको कि कैसे क्या हुआ, 500 से ज़्यादा लोग पूरे गांव के इकट्ठे होके आ गए। अब ऐसी स्थिति हम कौन सा सोच के गए थे कि ऐसा कुछ होएगा, ऐसा कुछ पॉसिबल होने वाला है। 500 लोग एक साथ और पूरी तैयारी के साथ, यानी कि ये प्री प्लान्ड उनका चला हुआ था कि जिस दिन वो दोबारा गांव में आ गए इनको पकड़ना है। और ऐसे घेरा गया हमको, बोला गया कि आज तुम इस मंदिर, इस गिरजाघर, इस धर्म स्थल पे जाओगे साथ में और इस परिवार के साथ ही तुम सिर झुकाओ।
नहीं तो वहीं बलि चढ़ोगे। तो हम क्या करते? मैंने बोला आज तो जान जाए तो जाए, आज कुछ भी चला जाए तो चला ही जाए, कोई बात नहीं, परमेश्वर के लिए सब मंजूर है। हमने उनकी एक नहीं मानी, एक नहीं सुनी, और उनके आगे ये अंगीकार किया कि हम परमेश्वर के लोग हैं, परमेश्वर के लिए आए हैं, जो परमेश्वर का है वो करने हैं, पर ये नहीं करेंगे। उन 500 लोगों के पास हर तरह के हथियार थे, हर तरह के, और एक साथ, एक साथ अटैक किया, एक साथ। हम, हमको कुछ नहीं पता कहाँ से क्या उड़ के आ रहा है। 500 से ज़्यादा लोग और सब अच्छे बलवान लोग। मुझे अभी देख लो, पीछे काउंटर से मैं दिखूंगा नहीं, समझ रहे? 500 से ज़्यादा लोगों ने अटैक किया और परमेश्वर ने एक खरोच हमें नहीं आनी दी, और सही सलामत आज हम आपके आगे खड़े हैं। आज लोगों का उद्धार की ओर है सेवकाई में, आज लोगों का चंगाई, आशीषें, बरकतें क्यों पा रहे हैं सेवकाई में? क्योंकि उसके पीछे ऐसा एक बड़ा संघर्ष है। आज 5000 भी आ जाए कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। समझ रहे हैं कि नहीं? अपना विश्वास दिखाओ, अपना समर्पण दिखाओ। और आप जानते हैं उस गांव के इतने सारे लोग जो हैं आज भी धात मानते हैं हमारी उस बात को कि वो निडर लोग थे, परमेश्वर के लोग थे, वहां परमेश्वर की महिमा हुई। समझ रहे हैं कि नहीं? और उस गांव के अंदर जो सरपंच है वो भी हमसे प्रार्थना करा के जीत पाया है। स्लाइड लगाओ तो सुनो ध्यान से। फिर लास्ट में क्या हुआ? कह रहे कि जब राजा ने आज्ञा दी और ये सब तो हुआ कि उद्धार हुआ राजे का, और पूरी दुनिया में डंका बोल गया इनका, और सबको परमेश्वर को ही मानना पड़ा। और शद्रक मेशक अबेदनगो को भी उसने वैसा ही नहीं छोड़ा। लिखा है तब राजा ने बेबीलोन के प्रांत में शद्रक मेशक अबेदनगो का पद और ऊंचा किया। समझ में आ रहा है जी? तो हमें ऐसा बनना पड़ेगा, हमें अपने परिवारों को भी ऐसा ही बनाना पड़ेगा, ऐसा ही सीखना पड़ेगा, सिखाना पड़ेगा। कोई चिंता ना करो, कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा आपका। आपके ऐसे विश्वास के द्वारा और लोग विश्वास कर जाएंगे और आपको परमेश्वर ऊंचा करेगा, जैसे यहां शद्रक मेशक और अबेदनगो को किया। समझ में आ रहा है? किस किस को समझ आया है? ये परमेश्वर है।
लोग उसको लाइटली लेते हैं, आप मत लो। आप परमेश्वर को इंपॉर्टेंस दो। आपको देख के लोग परमेश्वर को इंपॉर्टेंस देंगे, आपके जीवन को देख के लोग परमेश्वर को महिमा देंगे, ये तय हो गया है। पर आपको परमेश्वर को ऐसा समर्पित जीवन जी के दिखाना है और दुनिया के लोगों को परमेश्वर के प्रति ऐसा समर्पण आज से आपने दिखाना है, पूरी तरह जताना है। समझ में आ गया? बोलो हालेलुया। अगर कोई आपको आगे कहे कि छोड़ो चर्च को, नहीं तो तुम्हारा घर छीन लेंगे, तुम्हारा परिवार तुमसे छीन लेंगे, तुमने नहीं डरना, किसी ने नहीं डरना। वो बोलेंगे, बोलते ही रह जाएंगे, परमेश्वर आपको और बढ़ा देगा। वो गरजने वाले बादलों के समान गरज गुर्ज के चले जाएंगे, परमेश्वर का एक नए सूर्य आपके जीवन में चमक जाएगा। अगर आपको आके कोई कहे कि संडे तू चर्च नहीं जाएगा, तू कहीं और चल, नहीं तो, नहीं तो तेरी नौकरी जा रही है, तेरा काम बंद कर देंगे, तेरी, तेरी दुकान बंद कर देंगे, तेरे को अगवा कर लेंगे, तो एक कह देना कि हम चर्च ही जाएंगे और कहीं नहीं जाएंगे। सारा कुछ क्लियर बोलता हूं मैं बिना डरे, क्योंकि हमारा परमेश्वर उसका वचन हमको सिखाता है, हम ऐसे ही ऐसे ही करेंगे और आपको भी ऐसा ही बनना है। समझ आ रहा है? किस किस को समझ आया? अपने दोनों हाथ उठा के कंफर्म करेंगे। आपको अपने जीवन के अंदर परमेश्वर के लिए ऐसा ठोस मजबूत विश्वास बनाना होगा। आपको अपने इस लाइफ डिसीजन के लिए ऐसा डेडिकेशन दिखाना पड़ेगा। आपने निर्णय लिया है कि परमेश्वर के पीछे चलना है तो चलना है, दौड़ना है, भागना है, परमेश्वर उड़ाएगा आशीषों में आप सभी को। तैयार हो जाओ बड़ी आशीषों के लिए, परमेश्वर आप सभी के साथ है। शद्रक मेशक अबेदनगो के समान बनना है हमको, परमेश्वर ऊंचा करने के लिए जा रहा है। आप भी देखोगे, आपके परिवार भी देखेंगे, वो लोग भी देखेंगे जो रोकते हैं, टोकते हैं, भड़काते हैं, भड़काते हैं, भरमाते हैं कि ये और ऊंचे होते चले जा रहे हैं, आशीषित हो रहे हैं। यीशु आपके साथ है, यीशु ही प्रभु है। आमीन। तो आज से हम अपने इस निर्णय में, इस डिसीजन के अंदर और स्ट्रांग हो जाए और आगे को चलते जाओ, परमेश्वर आप सभी के साथ है। आइए अपनी आंखों को बंद करें। इन वचनों के द्वारा परमेश्वर सभी को बहुत आशीष दे। इन वचनों के पढ़े, सुनाए, समझाए जाने के कारण पिता परमेश्वर जी की ओर से शांति, आशीष, आनंद सभी को प्राप्त होते रहे। सब परमेश्वर का धन्यवाद देने के लिए आंखों को बंद करेंगे।